मद्यपदेश में गरम हुई सियासी हलचलों के बीच छिंदवाड़ा में बीजेपी प्रत्याशी की गिरफतारी का मुद्दा अब्दूल पकड़ता जा रहा है मतगर्णा की दो दिन पहले चिंदवाड़ा विधानसवा उप्चनाओ के लिए मैदान में उतरे बीजेपी प्रत्याशी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पुलिस ने बीजेपी प्रत्याशी विवेक बंटी साहू समेथ 20 बीजेपी नेताओं को गिरफतार किया है इन लोगों को आचार संगिता उलंगन के मामले में गिरफतार किया गया है करीब 20 आरोपियों को गिरफतार किया गया है जिनको नियाले प्रत्याशी के जाएगा नई यह दोस्पून कारवाई नहीं है यह रोटीन में जो कारवाई है जब रोपी हमको मिले उस समय में गरपतार किया इसका काउंटिंग से या किसी समय से कोई लेना जाना नहीं है नहीं इनकी तलास पहले से की जा रही थी बरतमान में इनकी तलास करते कल दिनाम को इनकी तलास की गई थी उसके बाद इनको गिरफतार किया जा रहा है और यदि इसमें 23 तारिक का इसमें कोई मेटर नहीं है यदि इससे पूर भी इनकी तलास करते मिलते तो उसमें इनको गिरफतार किया जाता है उधर बीजेपी की नेता इस मुद्दे पर अब सरकार के खिलाफ खड़े हो गए हैं बीजेपी पुत्याशी की माने तो कमलनाध चुनाव हार रहे हैं लेहाजा मतगर्णा के दोरान गड़बड़ी करने के लिए या गिरफतारी कराई हैं बीजेपी पुत्याशी पुलिस प्रशासन पर एक तरफा खरवाई करने का आरोब भी लगा रहे हैं अगरामी 23 तारीक को मतगर्णा है और यहां से चंवाड़ा के पुत्याशी पुत्याशी पुलिस प्रशासन जो हमारे मतगर्णा है इससे बोखला करके कि मतगर्णा में अवयवस्ता फहला करके वो चुनाओ जीते हैं इससे प्रड़ीत होकर के चंवाड़े की पुलिस प्रशासन जो हमारे मतगर्णा है मदगर्णा एजेंट है मेरे प्रत्याशी मेरे चुनाओ अभी करता और हमारे जो मदगर्णा एजेंट है इनको पुलिस ने गिरफतार करने का काम करी है पिछले दिनों भाजपा के कारकरतों को प्रतारीत किया गया था उसको हम लोग ठाने में लेने आये थे उसके बाद हम लोग के उपर फरजी मामला बनाया गया और 20 दिन कोई कारवाई नहीं करने के बाद एकदम मदगर्णा के एक दिन पहले एक कारवाई दिखाती है कि कांग्रेस अपनी हार से बोखला गई है और इसमें पुलिस और प्रशासन का पूरा उपयोग करते हुए यह हम लोग की गरफतारी की गई है आपको बता दे कि राज के सियम कमलाथ जिंदवाड़ा विधानसवा से उप्चुनाव लाड़े हैं जबकि उनके विदोधवे बीजेपी ने विवेक बंटी साहु को मैदान में उतारा है विधानसवा उप्चुनाव की मतगर्णा भी 23 मै ही को होगी चिंदवाड़ा से पवन शर्मा की रिपोर्ट